खबर पिपरिया से है तहसील कार्याले में आधार काड अपडेशन निरंतर चालू है लेकिन एक दिन में केवल 30 लोगों के आधार काड ही अपडेट हो रहे हैं कुछ लोगों की शिकायत है कि 6-7 दिन के लगभग समय लग रहा है आधार काड अपडेशन में वहीं दूसरी और चिंकु चोकसे ने बताया कि विधायक के लेटर पैट पर लिखवाने से केवल पता ही बदला जाएगा नाम एवं जन्मतिती में कोई परिवर्तन नहीं किया कुछ लोगों की शिकायत है कि अधार काड अपडेशन की चो हेलप लाइन हैं उसमें अपडेट कर आने के कुछ और नियम बताय जाए रहे हैं यहां को लेकर बेहत परिशान है और तलब है कि अधार कार्ड ततकालीन परिस्थिती में बेहत उम्हायूपूर्ण एवं उपियोगी डॉक्यूमेंट है और बैंक से लेकर सभी जगे पहले आधारकार्ट ही पूछा जाता है यही कारण है कि लोग अपने आधारकार्ट की तुरुटियों को सुधरवाने के लिए बेहत परिशान हो रहे हैं प्रशासन ध्यान दे एवं 6-7 लोगों द्वारा अब्डेशन का कारे कराए केवल अभी एक ही विक्ति द्वारा किया जा रहा है अब्डेशन क्या नाम है आपका कहां से आए आप किस लिए आए अच्छा तो कितने दिन से आ रहा है आज पहली बार आए और तो हो गया है आपका अधार काड़ अपडेट जमा हो गया कितने समय देंगे आपको रिटन तो आप यहां बैठी है मतलब कितने देर से बैठी हैं हम सोट ह्याए को से नाम है वाई है कहां से आई हैं अध्युन आप पडेट कराने कितने वजें आए यहां सरीया आदार्काड अपडेट थो रहे हैं आपर तो लगबग दिनवर में कितने आदार काड़ केबल तीन लोगों के आदार काड अपडेट उटे और यह बिदायक जी का लिखा हुआ लोग लेके आ हबर भारत वर्ष के लिए परिया से नवनीत परसाई की रिपोर्ट हबर हमारी पैसला जनतंत्र का